साल 2023 टमाटर की खेती करने वाले किसान भाइयों के लिए काफी अच्छा रहा, जहां गर्मी के सीजन में टमाटर का मंडी थोक भाव 100 से 200 रुपए किलो के बीच में मिला और कई किसान भाई तो टमाटर की खेती करके रातों रात करोड़पति भी बन गए। हम सभी किसान भाई भी इस गर्मी के सीजन में टमाटर की फसल से अच्छी कमाई कर सकते, फिर चाहे हमें टमाटर का मंडी थोक भाव 20 रुपए किलो से लेकर 40 रुपए किलो के बीच में ही क्यों ना मिले। इस गर्मी के सीजन में टमाटर की खेती का सही समय, सही तरीका, खाद प्रबंधन और तो और कीट व रोग नियंत्रण, इन सभी पर इस वीडियो में डिटेल में चर्चा करेंगे। और इस वीडियो के अंत में मैं यह भी बताऊंगा कि अगर आप एक एकड़ इस गर्मी के सीजन में टमाटर की फसल लगाते तो उससे कितनी कमाई हो सकती है, या कैलकुलेशन भी दूंगा, इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। किसी भी फसल से अच्छी कमाई करना चाहते हैं तो उसके लिए सबसे जरूरी है सही समय पर उस फसल की बुआई करना। तो हम सबसे पहले यही जानते हैं कि गर्मी के सीजन में टमाटर की फसल लगाने का सही समय क्या है। गर्मी के सीजन में टमाटर की फसल से उत्पादन लेने के लिए आप टमाटर के पौधों का खेत में ट्रांसप्लांट फरवरी के दूसरे सप्ताह से लेकर 15 मार्च तक कर सकते हैं। अगर इस समय पर आप कहीं से टमाटर के पौधे खरीद कर ला सकते तो तुरंत ही खेत में टमाटर के पौधों का ट्रांसप्लांट खेत में कर दे, और अगर नहीं ला सकते तो जल्दी से बाजार जाइए और बाजार से सिजंता साहो या फिर सेमिनस अभिलाष के बीज लाकर इनकी नर्सरी डाल दें। और जब 20 से 25 दिन की टमाटर की नर्सरी हो जाए उस समय पर टमाटर के पौधों का ट्रांसप्लांट खेत में कर दे। सबसे सही तो यही रहेगा कि आप इस फरवरी के महीने में ही टमाटर के पौधों का ट्रांसप्लांट अपने खेत में कर दें। टमाटर के पौधों का ट्रांसप्लांट बेड बनाकर ही करें। दो बेड के बीच की दूरी 4 से 5 फीट रख दे और टमाटर के एक पौधे से दूसरे पौधे के बीच की दूरी 1.5 फीट रखें। अगर आपके पास में ड्रिप की सुविधा उपलब्ध है तो आप मल्चिंग पेपर का उपयोग अवश्य करें और मल्चिंग पेपर में 25 माइक्रोन के मल्चिंग पेपर का उपयोग कर सकते हैं। दूसरी सबसे जरूरी बात यह है खाद प्रबंधन, क्योंकि अच्छा उत्पादन लेने के लिए खाद प्रबंधन करना जरूरी है। तो हम वही जानते हैं कि इस गर्मी के सीजन में टमाटर की फसल में कौन सा खाद प्रबंधन कैसे और कब करें। टमाटर की फसल के लिए मैं आपको जो भी इस वीडियो में खाद प्रबंधन बताऊंगा उसे किसी पेपर पर लिख ले या फिर आप वीडियो को रोककर उसका स्क्रीनशॉट ले लें और स्क्रीनशॉट लेने के बाद वीडियो को लाइक जरूर करें। तो जब भी आप टमाटर के पौधों का ट्रांसप्लांट खेत में करें उसके 15 दिन पहले अंतिम जुताई के समय 100 कुंटल गोबर की खाद और 2 कुंटल नीम खली प्रति एकड़ की दर से डालें। ये 15 दिन पहले का था। और टमाटर के पौधे की जब आप खेत में रोपाई करें उसके एक दिन पहले केवल बेड के ऊपर आप डीएपी 50 केजी, अमोनियम सल्फेट 50 KG, muriate of potash 40 KG प्रति एकड़ की दर से डालें। इसका स्क्रीनशॉट ले लें और आप वीडियो को लाइक कर दें। टमाटर के पौधे के अच्छे विकास के लिए आप जब टमाटर के पौधे की ट्रांसप्लांटिंग हो जाए उसके 30 दिन व 60 दिन के बाद में आप 30 केजी यूरिया प्रति एकड़ सिंचाई के एक दिन बाद डालें, ठीक है। और जब फूल बनने लग जाए, फल आने लग जाए और पहली हार्वेस्टिंग के समय आप यानी कि ट्रांसप्लांटिंग के 30, 45 व 60 दिन के बाद में 200 ग्राम 200 लीटर पानी में सूक्ष्म पोषक तत्व प्रति एकड़ की दर से उपयोग करें। इसके अलावा फलों का विकास तेजी से हो उसके लिए आप वाटर सोल्यूबल फर्टिलाइजर एनपीके जीरो बावन चौंतीस एक केजी प्रति एकड़ के हिसाब से 200 लीटर पानी में मिलाकर ड्रेंचिंग कर दें। और जब टमाटर की फसल से हार्वेस्टिंग ले यानी कि तुड़ाई के समय वाटर सोल्यूबल फर्टिलाइजर एनपीके 0050 एक केजी प्रति एकड़ के हिसाब से 200 लीटर पानी में मिलाकर ड्रेंचिंग कर दें। अगर आप टमाटर की फसल में इस तरह से खाद प्रबंधन करते हैं तो निश्चित ही आपको टमाटर की फसल से काफी अच्छा उत्पादन मिलेगा। पर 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 टमाटर की फसल से मिलने वाला उत्पादन प्रभावित हो सकता है अगर आप समय रहते टमाटर की फसल में लगने वाले कीट व रोग को नियंत्रित नहीं करते। तो हम एक एक करके देखते हैं कि टमाटर की फसल में कौन-कौन से रोगों का अटैक होता है और इनका उपाय क्या है। टमाटर की फसल में हमें सबसे पहले फंगस जनित रोग जैसे अगेती झुलसा, पछेती झुलसा और लीफ स्पॉट जैसे रोगों का अटैक दिखाई देता है। इन रोगों से बचने के लिए आप कॉपर ऑक्सीक्लोराइड 50% डब्ल्यू पी तीन ग्राम, तीन ग्राम प्रति लीटर पानी यानी कि 40 से 45 ग्राम 15 लीटर के स्प्रे पंप में पानी मिलाकर स्प्रे कर दें। टमाटर की फसल पर व्हाइट फ्लाई, एफिड्स, थ्रिप्स और माइट इन कीटों का भी अटैक दिखाई देता है। आपकी फसल पर इन चारों कीटों में से जिस भी कीट का अटैक हो आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइए, हम आपको उस कीट से बचने के लिए कौन सा स्प्रे देना है वह बता देंगे। तो आप जब भी टमाटर की फसल लगाएं उसमें जिस भी कीट का आपको अटैक दिखे आप हमें कमेंट कर दीजिए, हम आपको जवाब दे देंगे। और हाँ, एक बात और, टमाटर की फसल की हमें बंधाई करना पड़ती है अच्छा उत्पादन लेने के लिए, क्योंकि बेल वर्गीय टमाटर को हमें बांधना पड़ता है। तो जब आपकी टमाटर की फसल 20 से 25 दिन की हो जाए, उस समय पर आप टमाटर के पौधे की बंधाई कर दे और साथ ही साथ उसकी कटाई छटाई कर दे, आपको अच्छा उत्पादन देखने को मिलेगा। अब बहुत से किसान भाई हमसे कमेंट सेक्शन में पूछेंगे कि टमाटर की फसल के साथ में किन फसलों के इंटरक्रॉपिंग करें, और कुछ किसान भाइयों ने तो अभी तक कमेंट कर भी दिए हो। तो आप इस गर्मी के सीजन में टमाटर की फसल के साथ में सबसे सही रहेगा कि आप धनिया की इंटरक्रॉपिंग करें। कैसे करना है, तो जब भी आप टमाटर के पौधों का ट्रांसप्लांट करें उससे एक दिन पहले जो भी आपने क्यारियां बनाई या बेड बनाए, इन बेडों के ऊपर या क्यारियों में छिड़कन विधि की सहायता से आप धनिया के बीजों का छिड़काव कर दे और मिट्टी की एक हल्की सी परत चढ़ा दे। और धनिया के बीजों के छिड़काव के बाद ही आप टमाटर के पौधों का ट्रांसप्लांट खेत में कर दे। धनिया की फसल टमाटर की फसल को कई सारे कीटों के अटैक से भी बचाती है, क्योंकि धनिया की खुशबू के कारण कई सारे कीट टमाटर की फसल पर नहीं लगेंगे। इस तरह से धनिया की फसल टमाटर की फसल के लिए एक सुरक्षा कवच प्रदान करेगी, साथ ही साथ जो आपकी एक्स्ट्रा आमदनी होगी वह अलग। अब हम इस वीडियो के अंत में बात कर लेते हैं कि अगर हम इस गर्मी के सीजन में टमाटर की फसल लगाते तो उससे हमारी कितनी कमाई होगी। तो देखिए, सबसे ज़रूरी है उत्पादन का होना, और अगर आप इस गर्मी के सीजन में इस वीडियो में बताए गए तरीके से खाद प्रबंधन करते, सही समय पर टमाटर के पौधों का ट्रांसप्लांट खेत में करते व कीट व रोग से अपनी टमाटर की फसल को बचा लेते, तो गर्मी के सीजन में आप टमाटर की फसल से डेढ़ सौ कुंटल से लेकर दो सौ कुंटल के बीच में उत्पादन बड़ी आसानी से ले लेंगे। हाँ, गर्मी के सीजन में टमाटर की फसल से कम उत्पादन होता है अन्य सीजन की तुलना में, पर अगर आपको डेढ़ सौ कुंटल भी उत्पादन होगा और अगर पच्चीस रुपए किलो भी टमाटर का मंडी थोक भाव मिले, उत्पादन कितना हुआ था? डेढ़ सौ कुंटल। एक कुंटल में कितना होता है? सौ किलो, और एक किलो का मंडी थोक भाव क्या लिया है? पच्चीस रुपए। तो हमारी आमदनी कितनी हुई? तीन लाख पिचहत्तर हजार रुपए। यानी कि आप एक एकड़ में लगाई गई टमाटर की फसल से कमाई तीन लाख पिचहत्तर हजार कर सकते। यही अगर आपको भाव पंद्रह रुपए मिलता तो कितनी आमदनी होती? दो लाख पच्चीस हजार। यह भी अच्छी आमदनी है टमाटर की फसल से। तो इस तरह से जो हमारी कमाई रहती है वह निर्भर करती है भाव के ऊपर। मैं तो यही आशा करता हूं कि इस गर्मी के सीजन में आप सभी किसान भाइयों को टमाटर का अच्छे से अच्छा भाव मिले, आपका अच्छा उत्पादन हो और आप भी इस गर्मी के सीजन में लाखों रुपए की कमाई करें। हम खुद टमाटर की फसल लगाने का सोच रहे हैं। अगर कहीं से हमें टमाटर की तैयार नर्सरी मिल जाती तो हम जरूर टमाटर की फसल को खेत में लगाएंगे। जिन भी किसान भाइयों ने इस वीडियो को यहाँ तक देखा है तो वे वीडियो को लाइक जरूर करें और कमेंट सेक्शन में लिखें जय जवान जय किसान। वैसे यह नारा किसने दिया था इसका नाम भी आप बता सकते हैं। देखते हैं कि किन किन को पता है कि यह नारा किसने दिया था। और हाँ, कमेंट सेक्शन में पहले देखकर मत बताना।